हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। झारखंड विधानसभा के फ्लोर टेस्ट में मौजूद रहेंगे हेमंत सोरेन, कोर्ट ने दी अनुमति। 5 फरवरी को चंपई सोरेन को बहुमत साबित करना है। झारखंड के पूर्व CM hemant soren विधानसभा में विश्वास मत के दौरान मौजूद रहेंगे। रांची के विशेष कोर्ट ने शनिवार को हेमंत को इसकी अनुमति दे दी। झारखंड के नए सीएम चंपई सोरेन 5 फरवरी को विधानसभा में विश्वास मत का सामना करेंगे। इसके लिए विशेष सत्र बुलाया गया है। जमीन घोटाले में हेमंत को 31 जनवरी को ED ने अरेस्ट किया था। कोर्ट ने 2 फरवरी को उनकी 5 दिन की रिमांड ED को दी थी। विशेष जज दिनेश राय की कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई। हेमंत सोरेन की ओर से दायर याचिका में कहा गया था कि राज्यपाल ने 5 फरवरी को फ्लोर टेस्ट के लिए समय तय किया है। हेमंत अभी ED की रिमांड में है, इसलिए विधानसभा के विशेष सत्र में उपस्थित रहने की अनुमति दी जाए। कोर्ट में दाखिल याचिका पर दोनों पक्षों की ओर से बहस हुई। महाधिवक्ता राजीव रंजन ने हेमंत सोरेन की ओर से पक्ष रखा। सुनवाई के बाद कोर्ट ने हेमंत सोरेन को विश्वास मत के दौरान उपस्थित रहने का आदेश दिया। झारखंड में 5 फरवरी से बारिश की संभावना, लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह। राज्य में फिलहाल ठंड से राहत की उम्मीद नहीं है। 5 फरवरी से बारिश की संभावना है। सुबह शाम होने वाले कोहरे से भी अभी राहत नहीं मिलने वाली है। रांची में शनिवार को सुबह से मौसम साफ रहा, धूप भी खिली रही, लेकिन हवा की रफ्तार ठंड महसूस करा रही थी। इस संबंध में रांची मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि आने वाले समय में एक बार फिर से मौसम में बदलाव होगा। 5 से 7 फरवरी के बीच राज्य में बारिश होगी। इस दौरान राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखा जाएगा, जिससे राज्य के दक्षिणी, मध्य और उत्तर पूर्वी भागों में बारिश की संभावना है। बारिश के साथ उत्तरी हिस्से में गर्जन की भी संभावना है। इसमें देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, पाकुड़, गोड्डा जिले में बारिश की संभावना है। जबकि 6 फरवरी को राज्य के दक्षिणी और मध्य भागों में बारिश की संभावना है। इसमें सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, जमशेदपुर, चाईबासा, रांची, बोकारो, धनबाद, रामगढ़, खूंटी जिले में बारिश की संभावना है। 7 फरवरी को राज्य में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। कोहरा का असर भी देखा जाएगा। वहीं आज 4 फरवरी को राज्य का मौसम खुला रहेगा। 10 फरवरी तक सुबह और शाम के वक्त कोहरा या धुंध का असर देखा जाएगा। रांची के जंगल में जल रही थी युवती की लाश, पुलिस ने डाला पानी, शव का ऊपरी हिस्सा जला, पास पड़ा है केक और बैग। राजधानी रांची से सटे हातमा जंगल से एक युवती का जलता हुआ शव बरामद किया गया है। जंगल में शव जलता देखकर ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव में पानी डालकर उसे बुझाया। मामला मांडर बुढ़मू थाना क्षेत्र के हातमा जंगल का है। युवती के कमर से ऊपर का हिस्सा पूरी तरह से जल चुका है। इस वजह से युवती की पहचान नहीं हो सकी है। उसने ब्लू कलर की लेगिंग्स पहन रखी है। बीच जंगल में जहां से शव बरामद किया गया है, वहां केक का टुकड़ा और बैग बरामद किया गया है। पुलिस शव को कब्जे में लेकर पंचनामा करने के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मिली जानकारी के मुताबिक जला शव के हिसाब से युवती की उम्र का अंदाजा 20 से 21 साल के बीच लगाया जा रहा है। पुलिस की पड़ताल में जो बात जो है सामने आई है उसके मुताबिक युवती के कमर से ऊपर का पूरा हिस्सा और चेहरा तक जल चुका है।
उसने ब्लू रंग की लेगिंग्स और गुलाबी रंग का मौजा पहना हुआ था, जिसके आधार पर पहचान करने का प्रयास किया जा रहा है। घटना शनिवार सुबह लगभग नौ बजे की है। जिस स्थान पर शव बरामद किया गया है, उस स्थान पर रांची के रंगोली स्वीट्स के बर्थडे केक का छोटा सा टुकड़ा और बैग मिला है, जिससे संभावना जताई जा रही है कि बर्थडे मनाने के बाद हत्या की गई है। साक्ष्य छिपाने की नीयत से शव को जलाने का प्रयास किया गया है। जेएसएससी घेराव के दौरान तोड़फोड़ मामले में पंद्रह नामजद सहित तीन से चार हजार अज्ञात पर प्राथमिकी दर्ज। जेएसएससी सीजीएल की परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र लीक मामले में बीते इकतीस जनवरी को आयोग के सामने प्रदर्शन कर रहे पंद्रह नामजद सहित तीन से चार हजार लोगों पर विभिन्न धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। प्रदर्शनकारियों ने आयोग के कार्यालय का घेराव कर सरकारी संपत्ति को क्षतिग्रस्त किया था। प्राथमिकी नामकुम थाना में पदस्थापित पुअनी रवि केसरी के बयान पर दर्ज की गई है। इन लोगों पर केस दर्ज किया गया है, जिनमें झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, प्रेम नायक, महेंद्र प्रसाद, लक्की रामू, संजय मेहता, रविंद्र महतो, युगेन महतो उर्फ योगेश चंद्र भारती, बेबी महतो, विनय मेहता, महेंद्र प्रसाद महतो, विशाल पोल, चंदन, साइना परवीन, देव महतो सहित तीन से चार हजार अज्ञात व्यक्तियों के विरुद्ध गाली गलौज, सरकारी संपत्ति को क्षतिग्रस्त करने, पुलिसकर्मी एवं मीडिया कर्मियों से मारपीट और सरकारी कार्य में बाधा उत्पन्न करने के आरोप में विभिन्न धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की गई है। प्राथमिकी के अनुसार प्रदर्शन कर रहे लोगों ने तैनात आरक्षी सुनील कुमार झा, चयन आयोग के अध्यक्ष नीरज सिन्हा, दैनिक अखबार एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार सहित अन्य पुलिसकर्मियों पर पत्थरबाजी और मारपीट की। इसके साथ ही अध्यक्ष की कार एवं चयन आयोग के कार्यालय को क्षतिग्रस्त करने का आरोप है। राहुल गांधी ने देवघर वैद्यनाथ मंदिर में पूजा की। मंदिर के बाहर मोदी मोदी के नारे लगे। राहुल बोले, भाजपा का काम सिर्फ सरकार गिराना। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के इक्कीसवें दिन शनिवार को झारखंड के देवघर पहुंचे। उन्होंने यहां बाबा वैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। राहुल इस दौरान गुलाबी धोती पहने और माथे पर चंदन लगाए नजर आए। राहुल जब मंदिर से निकले तो वहां मौजूद लोगों ने नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, राहुल गांधी मुर्दाबाद के साथ साथ जय श्री राम के नारे लगाए। राहुल शाम को देवघर से धनबाद के लिए निकल गए। इससे पहले शनिवार की सुबह राहुल की यात्रा गोड्डा से शुरू हुई। सरकंडा में उन्होंने लोगों से बातचीत में भाजपा और आरएसएस पर नफरत फैलाने और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अरबपतियों का कर्ज माफ करने का आरोप लगाया। उन्होंने आरोप लगाया है कि भाजपा झारखंड में चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश कर रही है। राहुल ने कहा है कि हमारी लड़ाई बीजेपी आरएसएस के लोगों के दिल में भरी नफरत और डर के खिलाफ है। ये लोग नफरत की राजनीति करते हैं। ये लोग एक जाति को दूसरे जाति से, एक धर्म को दूसरे धर्म से और आदिवासियों को गैर आदिवासियों से लड़ा रहे हैं।
तीन साल से एक ही जिले में पदस्थापित 25 सार्जेंट मेजर और 48 मेजर का तबादला। तीन साल से एक ही जिले में पदस्थापित 25 सार्जेंट मेजर और 48 मेजर का पुलिस मुख्यालय ने तबादला कर दिया है। इससे संबंधित अधिसूचना शनिवार को जारी कर दी गई है। पुलिस मुख्यालय के द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर यह तबादला किया गया है। साथ ही जिले के एसपी को निर्देश दिया गया है कि जिन सार्जेंट मेजर और मेजर का तबादला हुआ है उन्हें जो है विरमित करते हुए पुलिस मुख्यालय को प्रतिवेदन भेजना सुनिश्चित करेंगे। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। रांची में आदिवासी एकता महारैली 4 फरवरी को बंधु तिर्की ने कहा, आदिवासियों के हित के साथ खिलवाड़ किसी भी हाल में नहीं किया जाएगा बर्दाश्त। राजधानी रांची के ऐतिहासिक मोरहाबादी मैदान में रविवार को यानी आज आदिवासी एकता महारैली का आयोजन हो रहा है। रैली को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। पूर्व मंत्री व प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने शनिवार को प्रेस वार्ता में कहा कि झारखंड में आदिवासियों के मुद्दे की अनदेखी कर ना तो सत्ता चल सकती है और ना ही सरकार और ना ही राजनीति। कांग्रेस नेता बंधु तिर्की ने कहा कि सरना कोड, पांचवी अनुसूची आदि के साथ ही केंद्र सरकार द्वारा संसद में प्रस्तुत वित्त वर्ष 2024-25 के बजट में आदिवासियों की जो है उपयोजना राशि जो ट्राइबल सब प्लान में कटौती किया जाना आदिवासियों के हित के साथ खिलवाड़ है और इसे किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ED की गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली हेमंत सोरेन की याचिका पर हाईकोर्ट में 5 फरवरी को होगी सुनवाई। अपनी गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली झारखंड के पूर्व CM hemant soren की याचिका पर हाईकोर्ट में 5 फरवरी को सुनवाई होगी। अदालत में 5 फरवरी को सुनवाई के लिए यह मामला सूचीबद्ध किया गया है। आपको बता दें कि झारखंड हाईकोर्ट ने ED द्वारा अपनी गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली झारखंड के पूर्व CM hemant soren की याचिका पर सुनवाई के लिए 5 फरवरी निर्धारित की है। 31 जनवरी को जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में ED ने लंबी पूछताछ के बाद हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया था। अभी वे ED की गिरफ्त में हैं। ED की टीम उन्हें पूछताछ के लिए 5 दिनों के रिमांड पर लिया है। धनबाद के कोल डंपिंग का विरोध कर रहे ग्रामीणों पर लाठीचार्ज और फायरिंग, दर्जन भर लोग घायल। झरिया के सुरुंगा और मुकुंदा मौजा के रैतों को जमीन के बदले नियोजन और मुआवजा दिए बिना जबरन ओबी डंपिंग कार्य करने के विरोध में शनिवार को प्रदर्शन कर रहे लोगों पर लाठीचार्ज और हवाई फायरिंग की खबर मिली है। बता दें कि इस मामले में अंचल अधिकारी द्वारा प्रबंधन के खिलाफ कुछ दिनों पहले मामला दर्ज कराया गया है। ओबी डंपिंग के विरोध में शनिवार को ग्रामीणों ने पांडव रजक, कपूर गौराई, विरोध रजक के नेतृत्व में प्रदर्शन किया। मिली खबर के मुताबिक इस दौरान आउटसोर्सिंग परियोजना के समर्थकों ने ग्रामीणों को परियोजना में आने से रोका।
ग्रामीणों पर जमकर पत्थरबाजी की और आठ हवाई फायरिंग भी की। इससे ग्रामीणों में भगदड़ मच गई। अंततः ग्रामीणों ने मोर्चाबंदी कर पुलिस की जो है मौजूदगी में आउटसोर्सिंग समर्थक जो गुंडों को खदेड़ दिया। घटना के दौरान पुलिसकर्मी बेबस दिखे। इस दौरान आक्रोशित ग्रामीणों ने एक हमलावर उमेश महतो को पकड़कर जमकर पिटाई कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। इसके बाद उसे पुलिस के हवाले कर दिया। ग्रामीणों ने आउटसोर्सिंग समर्थकों के दो जो है मोटरसाइकिल में आग के हवाले कर दिया। साथ ही एक मोटरसाइकिल को क्षतिग्रस्त कर दिया है। क्षतिग्रस्त मोटरसाइकिल को पुलिस ने जब्त कर लिया है। वहीं पुलिस ने मौके से जिंदा जो है सुतली जो है पतीला बम और एक जो है फरसा को जब्त किया है। इस दौरान पुलिस को ग्रामीणों के विरोध का भी सामना करना पड़ा है। सांसद ने सदन में उठाया पर्चा लीक का मामला, जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में सीबीआई जांच का किया मांग। रांची के सांसद संजय सेठ ने लोकसभा के बजट सत्र के दौरान झारखंड में जेएसएससी की परीक्षा के पेपर लीक होने का मामला उठाया। सांसद ने कहा कि एक तरफ पीएम मोदी युवाओं को लाखों नौकरियां दे रहे हैं तो दूसरी तरफ झारखंड में परीक्षा का प्रश्न पत्र ही लीक हो रहा है। श्री सेठ ने कहा है कि राज्य के युवा रात भर ट्रेन और बसों में सफर करके अपने परीक्षा केंद्रों तक पहुंचे। परीक्षा हुई तब इन्हें पता चला कि इस परीक्षा का प्रश्न पत्र एक रात पहले ही लीक हो चुका है। झारखंड के मुख्यमंत्री भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में हैं। राज्य का हर युवा ठगा हुआ महसूस कर रहा है। हर साल पांच लाख नौकरी देने का वादा करने वाली सरकार ने युवाओं के सपने रौंदे हैं। युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया, किसी भी युवा को बेरोजगारी भत्ता नहीं मिला। अपनी मांगों के लिए आंदोलन करने वाले युवाओं को लाठियों से पीटा जा रहा है, उन पर लाठी चार्ज किया जा रहा है। सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में यह मांग की है कि जेएसएससी के प्रश्न पत्र लीक होने के मामले की सीबीआई जांच कराई जाए, जिससे युवाओं को इंसाफ दिया जाए। जंगल में लकड़ी चुनने गई महिला से कुल्हाड़ी का भय दिखाकर दरिंदगी, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। झारखंड के कोडरमा जिले में जंगल में लकड़ी चुनने गई एक महिला से गांव के युवक ने टांगी कुल्हाड़ी का भय दिखाकर दुष्कर्म किया। पीड़ित महिला ने बताया है कि जंगल में अकेला देखकर आरोपी ने उसे पेड़ से बांध दिया और दुष्कर्म किया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। थाना प्रभारी पंचम तिग्गा ने बताया है कि पूरे मामले की जांच चल रही है। कोडरमा जिले के डोमचांच थाना क्षेत्र के अंतर्गत मसनोडी पंचायत क्षेत्र में एक बिरहोर महिला के साथ दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। घटना की जानकारी सामने आने के बाद आरोपी संजय बिरहोर 35 वर्षीय पिता मंगल बिरहोर को स्थानीय लोगों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। शुक्रवार दोपहर करीब ढाई बजे आरोपी ने महिला के साथ जंगल में उस समय दुष्कर्म किया जब वह लकड़ी चुनने गई थी। घटना के बाद आक्रोशित बिरहोर परिवार के लोगों ने रात भर आरोपी को बांध कर रखा और उसकी पिटाई भी की। शनिवार सुबह आरोपी को डोमचांच पुलिस के हवाले कर दिया। पीड़ित महिला को पुलिस ने मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल कोडरमा भेजा है। शनिवार शाम को पीड़ित महिला ने घटना को लेकर थाने में लिखित आवेदन दिया है। आरोपी पीड़ित महिला का रिश्ते में देवर बताया जा रहा है।
हैदराबाद के रिजॉर्ट में झारखंड के विधायकों की कड़ी पहरेदारी। झारखंड के महागठबंधन विधायकों की खरीद फरोख्त से बचाने के लिए हैदराबाद के एक रिजॉर्ट में पूरी निगरानी में रखा गया है। विधायकों के खान पान के लिए अलग स्थान, कमरों की पहरेदारी के लिए पुलिसकर्मी और कई अन्य इंतजाम किए गए हैं। पार्टी सूत्रों ने शनिवार को यह जानकारी दी। बता दें कि झारखंड से विधायक चंपई सरकार के शपथ के बाद 2 फरवरी को चार्टर्ड प्लेन से यहां पहुंचे थे। उन्हें यहां सामरीपेट स्थित लियोनिया होलिस्टिक डेस्टिनेशन ले जाया गया। जानकारी के अनुसार सभी करीब 40 विधायकों को कांग्रेस कमेटी सचिव और पार्टी की तेलंगाना प्रभारी दीपा दास मुंशी की निगरानी में ओ बीच ब्लॉक में ठहराया गया है। यहाँ किसी भी अनधिकृत व्यक्ति के प्रवेश पर रोक है। विधायकों की संभावित खरीद फरोख्त को देखते हुए यह इंतजाम जो है किए गए हैं। पुलिस अधिकारी निकास और प्रवेश द्वारों की जो है चौबीसों घंटे पहरेदारी कर रहे हैं। विधायकों को जिन जो है कमरों में ठहराया गया है उसकी पुलिसकर्मी जो है पहरेदारी कर रहे हैं। किसानों की आय बढ़ाना है मकसद। पूर्वी क्षेत्र कृषि मेले का उद्घाटन कर बोले केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अंतर्गत राष्ट्रीय कृषि उच्चतर प्रसंस्करण संस्थान रांची के तत्वाधान में कृषि विज्ञान केंद्र तोरपा खूंटी में आयोजित पूर्वी क्षेत्र कृषि मेले का उद्घाटन शनिवार को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण व जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने किया। उन्होंने कृषि विज्ञान केंद्र के प्रशासनिक भवन का भी उद्घाटन किया। मेले में लगे स्टॉल का उद्घाटन किया। किसानों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि यह मेला देश के पूर्वी क्षेत्र के किसानों के लिए काफी लाभदायक होगा। इसकी सार्थकता खेतों में नजर आएगी। केंद्र सरकार की कोशिश है कि हर राज्य खेती में आत्मनिर्भर बने तथा किसानों की आय बढ़े। किसानों को परंपरागत खेती के साथ तकनीक से जोड़ने के लिए मेले का आयोजन किया गया है। जमीन घोटाला मामला, हेमंत सोरेन के करीबी भानु प्रताप प्रसाद को ED ने किया गिरफ्तार। जमीन घोटाला मामले में ED ने राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप प्रसाद को गिरफ्तार किया है। इस मामले में रिमांड की सुनवाई 5 फरवरी को होगी। बता दें कि ED के अनुरोध पर जारी प्रोडक्शन वारंट पर उन्हें अदालत में पेश किया गया। बता दें कि भानु प्रताप प्रसाद को जमीन घोटाले के एक मामले में पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन इस बार गिरफ्तारी झारखंड के पूर्व CM hemant soren मामले में हुई है। धर्म परिवर्तन कर जनजाति समाज के लोगों को आरक्षण से बाहर और डीलिस्टिंग बिल को पास करने की मांग पर गिरिडीह वनवासी केंद्र ने दिया धरना। धर्म परिवर्तन कर ईसाई और मुस्लिम बनकर जनजाति समुदाय के लोगों को आरक्षण से बाहर करने समेत अन्य मांगों को लेकर गिरिडीह वनवासी केंद्र ने शनिवार को धरना दिया। इस दौरान धरने में हिंदू संगठन के नेता विनोद केसरी, दीपक श्रीवास्तव समेत कई जो है जनजाति समाज के काफी संख्या में लोग शामिल हुए। लिस्टिंग की मांग को लेकर राष्ट्रव्यापी धरना में बैठे हिंदू संगठन के नेताओं के साथ जनजाति समाज के लोगों ने सरकार से मांग करते हुए कहा है कि जो लोग ईसाई और मुस्लिम समुदाय के लोगों से शादी कर आरक्षण का फायदा उठा रहे हैं उन्हें तत्काल इसका फायदा देना बंद होना चाहिए, जबकि धर्म परिवर्तन करने वाले का जाति प्रमाण पत्र भी निर्गत करना सरकार बंद करे।
बोकारो में सड़क हादसा, ट्रक ने मारी टक्कर, ऑटो सवार चालक सहित आठ यात्री घायल। बोकारो में भीषण सड़क हादसा हुआ है। इस हादसे में आठ लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। बेरमो फुसरो डुमरी मुख्य रोड में यात्रियों से भरे ऑटो को नावाडी के पास पीछे से ट्रक ने टक्कर मार दिया। घायलों को इलाज के लिए सीएचसी नावाडी में भर्ती कराया गया है। घटना शनिवार सुबह सवा आठ बजे की है। पुलिस को मामले की जानकारी मिलते ही घटनास्थल पर पहुंची तथा घायलों को अस्पताल पहुंचाने में मदद किया। वही ट्रक और टेंपो को अपने कब्जे में ले लिया गया है। सभी घायलों का इलाज नावाडी सीएचसी में जारी है। बताया जाता है कि टेंपो के सामने कोई मवेशी आ जाने के कारण उसने ब्रेक मारी। इस तरह पीछे से आ रही ट्रक ने टेंपो को टक्कर मार दिया और यह घटना हो गई। रांची के पिठोरिया से लापता युवक का शव बरामद। पिठोरिया थाना पुलिस ने शनिवार को बुकरू कोकदोरो मार्ग पर शारदा ग्लोबल स्कूल के पास नाला से एक युवक का शव बरामद किया। मृतक अनुज टोप्पो 35 वर्षीय बुकरू का निवासी था। अनुज पिछले एक सप्ताह से लापता था। परिजनों ने उसके लापता होने की लिखित शिकायत कांके थाना में कराई थी। शव पर किसी तरह के चोट के निशान नहीं पाए गए। पुलिस शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया। नप गए राज्य सेवा के अफसर, चलेगी विभागीय कार्रवाई। सरकारी राशि के गबन के आरोप में राज्य प्रशासनिक सेवा के एक और अफसर पर गाज गिर गई है। सरकार ने उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई चलाने का निर्णय लिया है। यह विभागीय कार्रवाई मांडर के तत्कालीन बीडीओ गोपी उरांव के खिलाफ चलेगी। गोपी उरांव पर स्वीकृत सिंचाई कूप निर्माण योजनाओं से संबंधित मास्टर रोल, जॉब डिमांड आदि जो है कागजातों की बिना जांच पड़ताल किए और योजना स्थल के निरीक्षण किए बिना अधिक राशि का भुगतान का आरोप है। साथ ही सरकारी राशि का गबन एवं जो है दुरुपयोग करने का भी आरोप है। आरोपी की जांच के लिए सेवानिवृत्त आईएएस विनोद कुमार को जांच का जिम्मा जो है सौंपा गया है। कार्मिक विभाग ने इसका आदेश जारी कर दिया है। साथ ही गोपी उरांव को पंद्रह दिन के अंदर जवाब देने को भी कहा गया है। शशांक राज को युवा तो अमरदीप यादव को मिली ओबीसी प्रदेश मोर्चा की जिम्मेदारी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शनिवार को राज्य के प्रदेश मोर्चा अध्यक्षों की सूची जारी की है। इसके तहत शशांक राज को युवा तो अमरदीप यादव को ओबीसी प्रदेश मोर्चा की जिम्मेदारी मिली है। मरांडी की ओर से शनिवार को कुल सात मोर्चा अध्यक्षों की सूची जारी की गई है। धनबाद में कांग्रेस नेता राहुल गांधी के भारत जोड़ो न्याय यात्रा कार्यक्रम को लेकर जिला प्रशासन अलर्ट। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की धनबाद में आयोजित होने वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा आज चार फरवरी को होगी, जिसे लेकर जिला प्रशासन अलर्ट है। इसी क्रम में शनिवार को वरीय पुलिस अधीक्षक हृदय पी जनार्दनन, ग्रामीण एसपी कपिल चौधरी, अनुमंडल पदाधिकारी श्री उदय रजक ने प्रस्तावित रूट का निरीक्षण किया। पदाधिकारियों ने धनबाद जिले की जो है बॉर्डर, राहुल गांधी के रात्रि विश्राम स्थल गोविंदपुर, सरायढेला, रणधीर वर्मा चौक, सार्मिक चौक से लेकर बैंक मोड़ तक यात्रा के निर्धारित रूट का निरीक्षण किया।
हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बहत्तर घंटे बाद भी धाराओं की जानकारी नहीं, हम जल्द जारी करेंगे श्वेत पत्र। सुप्रियो, पूर्व CM hemant soren की जमीन घोटाले में ED की ओर से गिरफ्तारी के बाद पहली बार जेएमएम मीडिया के सामने आया है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव और प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि सभी लोग यही बोल रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसकी परिकल्पना हम लोगों ने उनतीस दिसंबर से सोच रहे थे। सरकार के गठन होने के बाद से ऐसा अंदेशा लगाया जा रहा था। इनकी सीधी सोच है कि सरकार बनाओ, जनता ने समर्थन दिया तो ठीक, नहीं तो परेशान करके सरकार गिरा दो और फिर सरकार बना लो। इसका उदाहरण कई राज्य हैं। गिरफ्तारी के बहत्तर घंटे हो जाने के बाद भी धाराओं की जानकारी नहीं हुई है। किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया है, इसका कोई आधार अभी तक निकलकर सामने नहीं आया है। चुनाव की तैयारी करे कार्यकर्ता सुदेश बुंडू अनुमंडल के सरोजनी पॉलिटेक्निक कॉलेज के परिसर में तमाड़ विधानसभा स्तरीय एक दिवसीय कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें बतौर मुख्य अतिथि आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो शामिल हुए। कार्यक्रम में आजसू सुप्रीमो ने कार्यकर्ताओं को आगामी चुनाव के लिए तैयारी करने की बात कही। उन्होंने कहा कि 2024 चुनाव को लेकर पार्टी के कार्यक्रम को बेहतर रूप से किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पूरे राज्य में आजसू के द्वारा राज्यव्यापी कार्यक्रम का चूल्हा प्रमुखों को जागरूक किया जाएगा। पिकअप वाहन की चपेट से साइकिल सवार की मौत। रांची के बुढ़मू थाना क्षेत्र में पिकअप वाहन की टक्कर से साइकिल सवार की मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार घटना बुढ़मू के नाउच के पास घटी है। पिकअप वाहन की टक्कर से घटनास्थल पर ही साइकिल सवार की मौत हो गई। मृतक कुलवे गांव का निवासी बताया जाता है। उसकी पहचान अब तक नहीं हो पाई है। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया कि पिकअप वाहन तेज गति से आ रहा था। अचानक वाहन पर से चालक का नियंत्रण खत्म हो गया और विपरीत दिशा से आ रहा साइकिल सवार उसकी चपेट में आ गया। इससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। अडानी के साथ न्याय तो दूसरे लोगों के साथ अन्याय क्यों? राहुल गांधी। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा इन दिनों झारखंड में है। उनकी यात्रा गोड्डा से निकल गई है। गोड्डा से निकलकर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा दुमका के सरैया हाट होते हुए देवघर पहुंचे, लेकिन गोड्डा में रहने के दौरान उन्होंने केंद्र पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने अडानी का नाम लेते हुए पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि जो आपकी पूंजी है वो नरेंद्र मोदी अपने मित्र अडानी को एक एक कर देते जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हम भूमि न्यायाधिकरण बिल लाएं, जिसमें यह प्रावधान किया जाना चाहिए था कि अगर गरीब किसान से जमीन ली जाए तो पंचायत से और उससे पूछ कर ली जाए। इसके अलावा उसे मार्केट रेट से चार गुना अधिक पैसे दिए जाएं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने भूमि न्यायाधिकरण विधेयक रद्द कर दिया। उन्होंने कहा है कि हमने सरना कोड लाने की कोशिश की, उसे भी लाने नहीं दिया। अदानी के लिए न्याय और बाकी लोगों के साथ अन्याय। राहुल गांधी ने कहा है कि सबके साथ अन्याय हो रहा है। पूरे देश में गरीब और कमजोर वर्गों के साथ अन्याय हो रहा है, युवाओं के साथ अन्याय हो रहा है, किसानों के साथ अन्याय हो रहा है। बस अदानी के लिए न्याय और बाकी लोगों के साथ अन्याय हो रहा है।
कैंसर दिवस पर बोकारो में जागरूकता अभियान, डॉक्टर बोली कैंसर का जोखिम महिलाओं में अधिक। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया जाना है। इसे देखते हुए तीन फरवरी को बोकारो जिला अंतर्गत विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों में कैंसर संबंधित जागरूकता किया गया। वहीं उपाधीक्षक सदर अस्पताल डॉक्टर अरविंद कुमार की अध्यक्षता में जागरूकता रथ एक रैली रवाना किया गया। उपाधीक्षक डॉक्टर अरविंद कुमार ने बताया है कि कैंसर तेजी से बढ़ती गंभीर और जानलेवा स्वास्थ्य समस्याओं में से एक है। एनसीडी कोषांग द्वारा सभी स्वास्थ्य जो है संस्थानों में मुख कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर एवं जो है सर्वाइकल कैंसर की जांच की जाती है। इस वित्त वर्ष में अभी तक जो कई जांच की गई है, जिसमें विभिन्न प्रकार के संभावित कैंसर के मरीज पाए गए हैं। अवैध कोयला लदा दो ट्रक जब्त, ईट भट्ठा में खपाने के लिए ले जाया जा रहा था कोयला, तीन गिरफ्तार। गिरिडीह में अवैध कोयला लोड दो पिकअप वाहन को जब्त किया गया है। जिले के जमुआ थाना में पदस्थापित प्रशिक्षु डीएसपी सह थाना प्रभारी नीलम कुजूर ने इन्हें पकड़ा है। अवैध कोयला लोड दो पिकअप वाहन को जब्त किया गया है। डीएसपी शाह थाना प्रभारी नीलम कुजूर ने यह कार्रवाई गिरिडीह एसपी दीपक कुमार शर्मा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर जमुआ प्रखंड की जोरा साग चौक के पास की गई है। मौके पर उन्होंने तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया है। हेमंत को रात में होटवार जेल में रहने की अनुमति नहीं, रिमांड अवधि में रात को भी हो सकती है पूछताछ। पूर्व CM hemant soren को ED के रिमांड के दौरान रात को होटवार जेल में रहने की अनुमति नहीं मिली है। ED कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। बता दें कि हेमंत सोरेन के वकील की ओर से ED की रिमांड की अवधि में रात को उनको होटवार जेल में रखने की अनुमति मांगी गई थी, लेकिन कोर्ट ने इसकी अनुमति नहीं दी। इस बाबत ED के वकील अनिल कुमार ने कोर्ट में अपना पक्ष रखा, कहा कि हेमंत सोरेन अभी ED की कस्टडी में है और कस्टडी आधी अधूरी नहीं होती है। या तो हेमंत सोरेन को पूरी तरह से न्यायिक हिरासत में रखा जा सकता है या उनकी पूरी तरह से कस्टडी में रखा जा सकता है। साथ ही ED कोर्ट ने रिमांड अवधि में हेमंत से उनके संबंधियों, पत्नी और वकील को मिलने की अनुमति दी है। यह समय आधे घंटे का होगा। गिरिडीह के बेंगाबाद थाना इलाके के खेत में मिला युवक का शव, पुलिस जांच में जुटी। गिरिडीह के बेंगाबाद थाना इलाके के तिवारी पहरी के चितवाडी गांव के एक खेत में शनिवार दोपहर 40 वर्षीय युवक मकबूल अंसारी का शव पड़ा मिला। मकबूल की हत्या हुई है या मामला कुछ और है, इसकी जांच में पुलिस जुटी हुई है। खेत में शव पड़ा होने की जानकारी मिलने के बाद काफी संख्या में स्थानीय लोगों की भीड़ जुट गई। इस दौरान जानकारी मिलने के बाद बेंगाबाद थाना पुलिस ने भी घटनास्थल पर पहुंचकर जांच शुरू की। इस दौरान पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेजा। वह जानकारी मिली तो मृतक के परिजन भी घटनास्थल पर पहुंचे। वैसे शुरुआती तौर पर जो बात सामने आई है उसके अनुसार मृतक और उसकी पत्नी के बीच कुछ विवाद हुआ था। वहीं दूसरे दिन उसका शव गांव के खेत में पड़ा मिला। जानकारी के अनुसार मृतक कोलकाता में नौकरी करता था और शुक्रवार को ही गांव लौटा था।